नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक की सबसे पहली खबर संयुक्त राष्ट्र से संबंधित है। संयुक्त राष्ट्र आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्यालय यानी यूएनडीआरआर द्वारा आपदाओं की मानवीय लागत वर्ष 2000 से 2019 तक की रिपोर्ट जारी की गई। यूएनडीआरआर को वर्ष 1999 में स्थापित किया गया था। ये आपदा जोखिम न्यूनीकरण से संबंधित प्रयासों के समन्वयन के लिए संयुक्त राष्ट्र प्रणाली में एक केंद्रीय अभिकरण के रूप में काम करता है। ये वर्ष 2015 से वर्ष 2030 के लिए आपदा जोखिम न्यूनीकरण पर सेंडाई फ्रेमवर्क के कार्यान्वयन का समर्थन करता है। सेंडाई फ्रेमवर्क का उद्देश्य मानव जनित और प्राकृतिक संकट दोनों से होने वाली आपदा क्षति में पर्याप्त कमी लाना है। आइए अब जानते हैं इस रिपोर्ट के मुख्य निष्कर्ष। रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2000 से 2019 के बीच घटित 7000 से अधिक प्रमुख अभिलिखित आपदा की घटनाओं में एक दशमलव दो तीन मिलियन लोगों की मृत्यु हुई थी और 4.2 बिलियन लोग इससे प्रभावित हुए थे। इसके परिणाम स्वरूप लगभग 2.97 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की वैश्विक आर्थिक क्षति हुई है। रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत तीन सर्वाधिक आपदा प्रभावित देश हैं। भारत और चीन में वर्ष 2000 से 2019 के बीच 2.8 बिलियन से अधिक लोग आपदा से प्रभावित हुए थे। आपदा की अधिकांश घटनाएँ बाढ़ से संबंधित रहीं, जो कि 44% था, और तूफान की घटनाएँ 28% थीं, जिसमें हरिकेन, चक्रवात और तूफान महोरमी शामिल है। भारत बाढ़ से दूसरा सर्वाधिक प्रभावित देश है। एक अनुमान के मुताबिक यहाँ प्रतिवर्ष 17 बाढ़ की घटनाएँ घटित होती हैं। वर्षा के प्रतिमान में परिवर्तन और वर्षण में अधिक परिवर्तनशीलता वैश्विक स्तर पर वर्षा आधारित लगभग 70% कृषि के समक्ष जोखिम उत्पन्न करते हैं। भारत में कुल बोए गए क्षेत्रों का 51% भाग वर्षा सिंचित कृषि के अंतर्गत शामिल है और ये कुल खाद्य उत्पादन में लगभग 40% का योगदान करता है। अगली खबर निर्वाचन आयोग से संबंधित है। निर्वाचन आयोग दलों के चुनाव चिन्ह पर किस प्रकार निर्णय लेता है? निर्वाचन आयोग द्वारा निर्वाचक प्रतीक आरक्षण और आवंटन संशोधन आदेश 2017 के आधार पर चुनाव चिन्ह आवंटित किए जाते हैं। इस आदेश को पहली बार वर्ष 1968 में लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 के अंतर्गत प्रख्यापित किया गया था। इसके तहत दल के प्रतीक चिन्ह दो प्रकार के होते हैं, आरक्षित या अनारक्षित। एक आरक्षित प्रतीक एक मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के लिए आरक्षित होता है, जो एक राष्ट्रीय दल या राज्य स्तरीय दल का हो सकता है। वर्तमान में 8 मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय दल और 64 राज्य स्तरीय दल हैं। दो या दो से अधिक मान्यता प्राप्त दलों का एक ही प्रतीक हो सकता है यदि वे एक ही राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। अनारक्षित प्रतीकों को पंजीकृत परंतु गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों या किसी भी व्यक्ति को आवंटित किया जा सकता है। भारत में ढाई हजार से अधिक गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल हैं। आवंटित प्रतीक प्राप्त करने के लिए एक उम्मीदवार को नामांकन पत्र प्रस्तुत करते समय अनारक्षित प्रतीकों की सूची में से अपनी वरीयता के अनुसार तीन प्रतीकों की एक सूची प्रदान करनी होती है। निर्वाचन आयोग को किसी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के नाम या प्रतीक पर दावे को लेकर प्रतिद्वंद्वी समूहों या वर्गों के बीच विवाद पर निर्णय लेने का अधिकार प्राप्त है। अगली खबर ऊर्जा क्षेत्र से संबंधित है। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस विनियामक बोर्ड पीएनजीआरबी ने प्राकृतिक गैस पाइपलाइनों के लिए एकीकृत प्रशुल्क विनियमों यानी यूनिफाइड टैरिफ रेगुलेशंस का प्रस्ताव प्रस्तुत किया है। प्रारूप में शामिल विनियम मौजूदा अनुमोदित पाइपलाइन प्रशुल्कों के संयोजन का प्रस्ताव करते हैं ताकि संपूर्ण पाइपलाइनों पर एक समान शुल्क आरोपित किया जा सके। इसे एकीकृत पाइपलाइन प्रशुल्क यानी यूपीटी कहा जाएगा। गैस स्रोतों के निकट स्थित उपभोक्ताओं द्वारा प्राकृतिक गैस स्रोतों से दूर स्थित उपभोक्ताओं का क्रॉस सब्सिडाइजेशन किया जाएगा। ये प्रारूप संपूर्ण नेटवर्क को दो जोन में विभाजित करने का प्रस्ताव करता है, जैसे जोन वन में राष्ट्रीय गैस ग्रिड में प्राकृतिक गैस के अंतःक्षेपण के बिंदु से किसी भी छोर से 300 किलोमीटर तक का विस्तार है। वहीं जोन टू में 300 किलोमीटर के बाद की संपूर्ण लंबाई को शामिल किया जाता है। वर्तमान प्रशुल्क व्यवस्था में एक उपभोक्ता प्राकृतिक गैस स्रोत से जितना दूर होता है, उसे प्राकृतिक गैस के परिवहन के लिए उतना ही अधिक भुगतान करना पड़ता है। इसी वजह से प्राकृतिक गैस स्रोतों के निकट ही गैस आधारित उद्योगों की सघनता होती है। आइए अब जानते हैं यूपीटी यानी यूनिफाइड पाइपलाइन टैरिफ के लाभ। इससे अवस्थिति से निरपेक्ष एक समान और एकल प्रशुल्क का लाभ होगा। ऊर्जा गंगा जैसी नई पाइपलाइनों के माध्यम से गैस परिवहन को समर्थन मिलेगा। आपको बता दें कि पीएनजीआरबी एक सांविधिक निकाय है जो पेट्रोलियम उत्पादों और प्राकृतिक गैस के परिष्करण, परिवहन, वितरण, भंडारण, विपणन, आपूर्ति और विक्रय के विनियमन के लिए उत्तरदायी है। अगली खबर आधार से संबंधित है। भारत के महारजिस्ट्रार ने आधार के उपयोग पर स्पष्टीकरण दिया। एक आरटीआई आवेदन के उत्तर में भारत के महारजिस्ट्रार ने स्पष्ट किया है कि जन्म और मृत्यु के पंजीकरण के लिए आधार अनिवार्य नहीं है। ये भी उल्लेख किया गया है कि यदि आधार स्वेच्छा से प्रदान किया जाता है तो इसे जन्म और मृत्यु के किसी भी दस्तावेज पर मुद्रित नहीं किया जाना चाहिए या डेटाबेस में पूर्ण रूप से भंडारित नहीं किया जाना चाहिए। आधार भारत के निवासियों के लिए भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीएआई द्वारा जारी की गई सत्यापन योग्य 12 अंकीय पहचान संख्या है। आधार बायोमेट्रिक डेटा के साथ केवल चार प्रकार की व्यक्तिगत सूचना, जिसमें नाम, आयु, लिंग और पता शामिल है, इसे एकत्र करता है। यूआईडीएआई एक सांविधिक प्राधिकरण है। इसे आधार अधिनियम 2016 के प्रावधानों के तहत इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन स्थापित किया गया है। वर्ष 2018 में आधार योजना को संवैधानिक रूप से वैध ठहराते हुए उच्चतम न्यायालय ने विभिन्न सेवाओं के लिए इसके उपयोग के संबंध में कुछ दिशा निर्देश जारी किए थे, जैसे आधार को बैंक में खाता खोलने, मोबाइल कनेक्शन लेने और स्कूल में प्रवेश के लिए अनिवार्य नहीं बनाया जा सकता है। आयकर रिटर्न दाखिल करने के लिए आधार आवश्यक है और इसे पैन के साथ जोड़ना भी अनिवार्य किया गया है। निजी कंपनियों द्वारा आधार की मांग नहीं की जा सकती है। उच्चतम न्यायालय द्वारा आधार कानून में शामिल उस प्रावधान को निरस्त कर दिया गया है, जिसमें राष्ट्रीय सुरक्षा के आधार पर आधार का डेटा साझा करने की अनुमति प्रदान की गई थी। अगली खबर अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी से संबंधित है। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी आईईए द्वारा वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक 2020 रिपोर्ट जारी की गई। आईईए द्वारा प्रकाशित प्रमुख रिपोर्ट वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक इस संदर्भ में एक व्यापक दृष्टिकोण प्रदान करती है कि आने वाले दशकों में वैश्विक ऊर्जा प्रणाली कैसे विकसित हो सकती है। वर्ष 2020 की रिपोर्ट महामारी के प्रभावों की विस्तार से चर्चा करती है। इस तथ्य का परीक्षण करती है कि महामारी ने स्वच्छ ऊर्जा विकल्पों को त्वरित रूप से अपनाए जाने की प्रक्रिया की संभावनाओं को कैसे प्रभावित किया है। आइए अब जानते हैं इस रिपोर्ट के मुख्य निष्कर्ष। रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2020 में वैश्विक ऊर्जा मांग में 5 प्रतिशत, ऊर्जा से संबंधित कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में 7 प्रतिशत और ऊर्जा निवेश में 18 प्रतिशत की गिरावट होने की संभावना है। वर्ष 2040 तक औद्योगिक क्रांति के बाद पहली बार ऊर्जा मिश्रण में कोयले की भागीदारी 20 प्रतिशत से कम हो जाएगी। इसके अलावा रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि नवीकरणीय ऊर्जा वर्ष 2030 तक वैश्विक विद्युत मांग में वृद्धि के 80 प्रतिशत की पूर्ति करते हुए विद्युत ग्रिड से कोयले को प्रतिस्थापित कर देगी। विद्युत ग्रिड विद्युत आपूर्ति की विश्वसनीयता और सुरक्षा संबंधी निहितार्थ के साथ विद्युत क्षेत्र के समग्र सुधार में कमजोर कड़ी सिद्ध हो सकती है। इसके अलावा भारत के उपयोगिता पैमाने पर बैटरी भंडारण के लिए सबसे बड़ा बाजार बन जाने के बाद विद्युत भंडारण ऊर्जा प्रणालियों के लचीले संचालन को सुनिश्चित करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। रिपोर्ट के अनुसार तेल आपूर्ति व्यवधानों का सामूहिक रूप से समाधान खोजने में विभिन्न राष्ट्रों की सहायता के लिए वर्ष 1974 में आईईए की स्थापना की गई थी। ये आर्थिक सहयोग और विकास संगठन OECD की संरचना के भीतर एक स्वायत्त निकाय है। भारत वर्ष 2017 में इसका एक सहयोगी सदस्य बना था। आइए अब जानते हैं कुछ संक्षिप्त किंतु महत्वपूर्ण खबरों के बारे में। भारतीय विज्ञान कांग्रेस संस्था, इसका 108वां सत्र निर्धारित समय वर्ष 2021 की बजाय वर्ष 2022 में आयोजित किया जाएगा। आईएससीए की शुरुआत दो ब्रिटिश रसायन शास्त्रियों प्रोफेसर जे एल साइमनसेन और प्रोफेसर पी एस मैकमोहन की पहल से हुई थी। इसका उद्देश्य वार्षिक अधिवेशनों के आयोजन, बैठकों की कार्यवाहियों तथा अन्य पत्रिकाओं के प्रकाशन और विज्ञान को बढ़ावा देने के लिए वित्त के प्रबंधन द्वारा भारत में विज्ञान के प्रभाव को प्रोत्साहित करना है। आईएससीए का प्रथम अधिवेशन वर्ष 1914 में कलकत्ता में आयोजित किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू सत्र के सभापति थे। इस परंपरा को अन्य सभी प्रधानमंत्रियों द्वारा आगे बढ़ाया गया है।
धन शोधन पर एशिया प्रशांत समूह ये एक अंतर सरकारी संगठन है जो ये सुनिश्चित करने पर ध्यान केंद्रित करता है कि इसके सदस्य धन शोधन, आतंकवाद के वित्त पोषण और सामूहिक विनाश के हथियारों के प्रसार से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय मानकों को प्रभावी ढंग से लागू करें। एशिया प्रशांत क्षेत्र में एपीजी के इकतालीस सदस्य हैं और भारत भी इसका एक सदस्य है। भारत और मालदीव ने 400 मिलियन डॉलर के कनेक्टिविटी समझौते पर हस्ताक्षर किए। भारत ने greater Male connectivity project GMCP को पूंजी प्रदान करने के लिए मालदीव को 500 मिलियन डॉलर का पैकेज प्रदान किया है। इसमें 100 मिलियन डॉलर अनुदान के रूप में दिया गया है और 400 million dollar line of credit के रूप में है। जीएमसीपी 6.7 किलोमीटर का एक सेतु और कॉजवे नेटवर्क है जो माले को विलिंगिली, गुलही फलहू और थिलाफुशी द्वीप समूहों के साथ जोड़ता है। ये चीन समर्थित चीन मालदीव मैत्री सेतु का उद्घाटन होने के बाद मालदीव में दूसरी महत्वपूर्ण कनेक्टिविटी परियोजना है। इससे पहले भारत ने मालदीव को 800 मिलियन डॉलर का ऋण दिया था। महिला वैज्ञानिक योजना, इसे वर्ष 2002-2003 में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा प्रारंभ किया गया था। ये पहल मुख्य रूप से 27 से सत्तावन वर्ष आयु वर्ग की उन महिला वैज्ञानिकों और प्रौद्योगिकी विदों को अवसर प्रदान करने के उद्देश्य से प्रारंभ की गई थी, जिन्होंने अपने करियर में एक अवकाश लिया था, लेकिन वे वापस अपने करियर को प्राप्त करने की इच्छुक हैं। हाल ही में महिला वैज्ञानिकों ने गणितीय प्रतिरूपण के माध्यम से इस योजना से लाभ प्राप्त किया और दर्शाया कि धूल कणों की सहायता से परमाणु हथियारों के घातक प्रभावों का आंशिक रूप से शमन या उन्हें कम किया जा सकता है। जनजातियों के लिए प्रौद्योगिकी, ये सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय यानी एमएसएमई मंत्रालय द्वारा समर्थित भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन विकास संघ यानी ट्राइफेड की एक पहल है। इस पहल का उद्देश्य प्रधानमंत्री वन धन योजना के तहत नामांकित जनजातीय वनोपज संग्राहकों को उद्यमिता कौशल प्रदान करके उनकी क्षमता का निर्माण करना है। प्रशिक्षु छह सप्ताह में तीस दिनों के कार्यक्रम के अंतर्गत प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे। ये जनजातीय उद्यमियों को गुणवत्ता प्रमाणन से युक्त विपणन योग्य उत्पादों के साथ अपने व्यवसाय के संचालन के लिए सक्षम और सशक्त बनाकर उनकी उच्च सफलता दर सुनिश्चित करेगा। Electronic vaccine intelligence network e win ये देश भर में टीकाकरण आपूर्ति श्रृंखला प्रणालियों को सुदृढ़ करने के उद्देश्य से एक नवोन्मेष तकनीक आधारित समाधान है। इसे स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत लागू किया जा रहा है। इसका उद्देश्य देश के सभी शीत श्रृंखला केंद्रों में वैक्सीन के भंडार और बाजार में उपलब्धता एवं भंडारण तापमान पर रियल टाइम जानकारी प्रदान करना है। कोविड 19 वैक्सीन के वितरण के लिए ई विन को पुनः उपयोग में लाया जा रहा है।
एक्वापोनिक्स। हाल ही में सीडेक मोहाली द्वारा विकसित एक पायलट एक्वापोनिक्स केंद्र का उद्घाटन किया गया। एक्वापोनिक्स कृषि का एक प्रारूप है। ये एक्वाकल्चर जिसमें छोटे छोटे टैंकों में मत्स्य पालन किया जाता है और हाइड्रोपोनिक्स जो कि मृदा रहित पादप कृषि है, इसका मिश्रण है। एक्वापोनिक्स में मत्स्य पालन से प्राप्त पोषक तत्वों से भरपूर जल पौधों के लिए प्राकृतिक खाद प्रदान करता है और पौधे मछलियों के लिए जल को शुद्ध करने में सहायता करते हैं। एक एक्वापोनिक्स पद्धति में पारंपरिक खेती की तुलना में 90 प्रतिशत कम जल का प्रयोग होता है। नेचुपू सुरंग अरुणाचल प्रदेश। रक्षा मंत्री ने अरुणाचल प्रदेश के पश्चिमी कामेंग जिले में बालीपोरा चारा दुआर तवांग सड़क मार्ग पर नेचुपू सुरंग का शिलान्यास किया। बालीपारा चार दुआर तवांग सड़क मार्ग पर 1.8 किलोमीटर लंबी एक और सुरंग का निर्माण किया जा रहा है और ये दोनों चीन से लगे सीमावर्ती क्षेत्र की दूरी को 10 किलोमीटर कम कर देंगे। इसका निर्माण सीमा सड़क संगठन द्वारा किया जाएगा। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।